रविंद्र जडेजा ने फ्रेंचाइजी लीग के फाइनल में आखरी दो गेंदो पर पहले छक्का और फिर चौका लगा कर चिन्नई की टीम को चैंपियन बना दिया प्रेशर में खेले गए जडेजा के इन दोनों शॉर्ट्स की पूरी दुनिया में चर्चा है और उनकी तारीफ में कसीदे गढ़े जा रहे हैं चैंपियन बनने के बाद चिन्नई की टीम देर रात तक सेलिबरेट करती रही लेकिन उस गेंदबाज का क्या जिसकी आखरी दो गेंदों पर ये दसरन बने थे वो रात उनके लिए कैसी गुजरी आज बताऊंगा क्योंकि ये बाते खुद उस गेंदबाज में बताई है साथे बताऊंगा कि जब वो आखरी गींद फेकने जा रहे थे उस वक्त वो क्या सोच रहे थे और जब हार्दिक पांडिया और सपोर्ट स्टाफ आखरी दो गेंदों से पहले उनसे बात चीत कर रहे थे तो क्या बाते हो रही थी ये बाते भी बताई हैं उस गेंदबाज ने यानि की मोहित शर्मा ने हार के बाद किसने उनसे क्या कहा ये भी उन्होंने बताया है तो ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा लेकिन पहले बतादू कि आप देख रहें नियूस बाइस कोप और मैं हूरा के शरंजन फ्रेंचाइजी लीग के फाइनल में चिन्नई की टीम ने शांदार जीत दर्ज की रोमांचक जीत दर्ज की और एक निल बाइटिंग फिनिश में गुजरात की टीम को पराजित कर दिया आखरी ओवर में 13 रन चाहिए थे मोहित शर्मा को कप्तान हार्देक पांडिया ने गेन सौपी थी और सामने थे रविंद्र जडेजा और शिवम तूबे पहली चार गेंदे मोहित शर्मा ने कमाल की फिकी थी यॉर्कस डालने की कोशिश की जिसमें से दो लोग फुल टॉस भी हुए थे उसके बाद दो गेंदे उपर दस रन बनाने थे चिन्नई की टीम को सामने थे रविंद्र जडेजा और इस वक्त जो है गुजरात के कप्तान हार्देक पांडिया और सपोर्ट स्टाफ उनसे बाते करते हैं मोहित शर्मा से बाते करते हैं क्या बाते हुए ये बताई खुद मोहित शर्मा ने उन्होंने कहा कि हार्दिक पांडिया और सपोर्ट स्टाफ जो है वो मेरा प्लान जानना चाहते थे कि मैं आखरी दो गेंदों पर क्या करना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि मैं अपने दिमाग में पूरी तरह से क्लेर था कि मुझे उन आखरी दो गेंदों पर क्या करना है इसलिए मैंने उन्हें बताया कि मैं यॉरकर ही डालूंगा और ये वजह भी बनती है क्योंकि पहली चार गेंदे उन्होंने ऐसी ही डालने की कोशिश की थी लेकिन कहते हैं ना कि जब दिन आपका ना हो तो गलतियां हो जाती है आखरी गेंद फेकते वक्त उन्होंने कहा कि वो चाहते थे कि वो बैटर के उंगली के पास गेंद फेके उसे ही निशाना बना कर उन्होंने दोडना शुरू किया अपने बॉलिंग रन अप में लेकिन गेंद जहां वो डालना चाहते थे वहां गिरी नहीं और गेंद जहां गिरी वहां पर जडेजा का बल्ला आ गया और गेंद बाउंडरी के पार गई और चन्नेई की टीम पाचवी बार चैंपियन बन गई खोद मोहित शर्मा कहते हैं कि इसके बाद जो है एक निराशा उन्हें हुई ही और ये सोभाविक भी है लेकिन वो कहते हैं कि लोग कहते हैं कि मैं ये गेंद फेक सकता था वो गेंदे फेक सकता था लेकिन मैं अब भी क्लियर हूँ कि मुझे यॉरकर ही फेकने थे और इसकी वज़ा भी है उन्होंने नेट्स पर इसकी काफी प्रैक्टिस की थी कुछ मैचेज में भी उन्होंने ये करके दिखाया था तो ये confidence उनके अंदर था और गलतियां इंसानों से ही होती हैं और वो गेन सही जगा पर नहीं पड़ी वो कहते हैं ने कि एक अच्छी गेन और खरा जानते हैं कि फिल्ड से ड्रेसिंग रूम की जो दूरी होती है वो कितनी अधिक बढ़ जाती है लगता है पैर आगे नहीं बढ़ रहे और ड्रेसिंग रूम पहुचना है लेकिन जब वो लोटने लगे तो रास्ते में महेंदर सिंग धोनी भी मिले जो कि उनके पुर्व क कप्तान हैं भारतिय टीम में जब वो खेलते थे तब भी धोनी ने उनकी कप्तानी की थी और फ्रेंचाइजी लीग में जब वो चन्नई के लिए खेलते थे तब भी धोनी ही उनके कप्तान थे धोनी इस स्थिति को समझते हैं उन्होंने मोहित को गले लगाया और एक आप क कि सांतावना के कुछ शब्द कहें। वहां से लोटकर मोहित शर्मा ड्रेसिंग रूम पहुचते हैं, निराश थे, एक कोने में बैट जाते हैं। सोच रहे होते हैं कि क्या कुछ हुआ। तब ही वहां पर आशीश नहरा आते हैं गुजरात के कोच। और वो कहते हैं कि आप जो बेस्ट कर सकते थे, आपने वो किया, आप उसकी चिंता न करें। इसके बाद भी वो बातें तो हो जाती हैं लेकिन चीजें दिमाग में घूम रही होती हैं मोहित शर्मा के। पूरी रात, उस रात के बारे में वो बताते हैं कि पूरी रात मैं सो नहीं पाया। नींद आखों में आई नहीं। और आती भी कैसे, वो कहते हैं कि मैं सोच रहा था कि अगर मैं ये करता, मैं वो गेंद डालता तो क्या होता। साथ ही वो ये भी जानना चाह रहे थे कि अगर मैं कुछ और करता तो उसका नतीजा क्या आ सकता था। उन्होंने कहा कि ये बिलकुल अ और उन्होंने कहा कि जो गुजरात की टीम ने उन्हें चुना तो आप जानते हैं कि वो कहते हैं गुजरात की टीम में चुने जाने पर कि मैं कहीं नहीं था जब इस टीम ने मुझे चुना। मैं बिना किसी उमीद के यहां आया था और कड़ी मेहनत कर रहा था। मुझे न यही चीज़ आपको करनी है पूरे cricket खेलते रहिए उसे enjoy करते रहिए और cricket में कोई एक team जीतती है कोई एक team हारती है कोई खराब खेलता है तो दूसरा कोई अच्छा खेलता है यह cricket का नियम है और इसी के भरोसे cricket आगे भी बढ़ रहा है अगर सारी गेंदे आप अच्छी डाली देंगे तो कोई बैटर तो कोई रन ही नहीं बना पाएगा तो इसलिए इन चीज़ों को उसी वे में लेने की जरूरत है और जो आपने वो बाते कही कि मैंने अपनी कोशिश की और अपना सर्वस्रिष्ट प्रयास किया तो वही बात है कि आप कोशिश करते रहिए और अपना सर्वस्रिष्ट प्रयास देते रहिए आपका भविश्य अभी भी है आप फिर से टीम इंडिया में वो आपसे कर सकते हैं और जिस तरह का प्रदर्शन आपने इस फ्रेंचाइजी लीग में किया है आपने 27 विकेट लिये हैं आपको बतादू कि मोहित शर्मा ने इस फ्रेंचाइजी लीग में 14 मैचों में 27 विकेट लिये हैं जो आप कहें कि जो परपल कैप विनर है मोहमद शमी उनसे सिर्फ एक विकेट कम है जबकि शमी ने मोहित शर्मा से ज्यादा मैचेज खेले हैं तो कमाल का प्रदर्शन रहा है मोहित शर्मा का उन्हें मैं भविश्य के लिए शुब कामनाई देता हूँ और आप से इजाज़त चाहता हूँ अनुमती दे, नमस्कार अनुमती ही हमारी पहचान